डियर फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज इस वीडियो में आपको class 10th का hbse board का, harayana board का जो आपकी हिस्ट्री की न्यू बुक आई थी उसका जो लेसन नंबर 9 आपके स्वतंत्र भारत के 50 वर्ष, तो इस वीडियो में आपको अभ्यास के जितने भी क्वेश्चन हैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट कराने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो लेंथी हो सकती है तो आप ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को लास्ट तक। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत कब स्वतंत्र हुआ? तो सभी को पता है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या होता है, हमारा भारत आज़ाद हुआ था, स्वतंत्र हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन का आयोग की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत के लौह पुरुष कौन थे? तो भारत के लौह पुरुष कौन थे डियर स्टूडेंट? ये सरदार वल्लभ भाई पटेल क्या थे, भारत के लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता था इसको। नेक्स्ट है, श्रीलंका कौन से महासागर में स्थित है? तो कौन से हिंद महासागर में स्थित रहेगा श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो कब हुई थी संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना? 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। या ऐसे भी आ सकता है संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है वो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है डियर स्टूडेंट, भारत की आर्थिक उदारीकरण की नीति कब अपनाई? तो कब अपनाई थी ये? 1991 में अपनाई थी भारत की आर्थिक उदारीकरण की नीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? पंद्रह मार्च 1950 को की गई थी। एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी नीति आयोग की स्थापना 2015 में, ठीक है। नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी, ठीक है। कब हुई थी आपकी? 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संविधान सभा का क्या कार्य होता है? तब यहाँ से हमारे क्या आ गए, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आ गए यहाँ से, तो इसमें लॉन्ग टाइप भी आएंगे। तो संविधान सभा का कार्य भारत के लिए संविधान सभा का निर्माण करना होता है, ठीक है। क्या होता है, मैं अच्छे से आपको समझाता हूँ। संविधान सभा का कार्य क्या होता है, भारत के लिए संविधान का निर्माण करना होता है, ठीक है। इस विधानसभा में कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे। इसकी पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को हुई। तो क्या थी संविधान सभा में, क्या था उसका संविधान का निर्माण करना होता है। इसमें क्या थे, कुल कितने सदस्य थे, तीन सौ नवासी सदस्य थे। बाद में क्या उसकी पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को हुई। बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा के सत्ता स्थायी अध्यक्ष का कार्यभार संभाला। मतलब क्या किया गया, संविधान सभा का निर्माण करने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सत्ताई जो सदस्य था उसका क्या दिया, दर्जा दिया गया, मतलब उसका कार्यभार संभाल, संभाला गया, ठीक है। संविधान सभा द्वारा संविधान के निर्माण के लिए 22 समितियों का गठन किया गया। कितनी? 22 समितियों का गठन किया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में सात जो सात सदस्य प्रारूप समिति बनाएगी। तो किसकी अध्यक्षता में प्रारूप समिति बनाएगी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो अंबेडकर है उसकी अध्यक्षता में। इस प्रकार इस सभा में निर्देशन में संविधान तैयार किया गया। ये था आपका question number eight. Question number nine क्या है? भारत के पड़ोसी देशों के नाम बताइए। तो भारत के पड़ोसी देशों के नाम क्या है? भारत के सात पड़ोसी देश हैं, ठीक है। तो कौन कौन से है? पश्चिम में पाकिस्तान है, क्या है? पश्चिम में पाकिस्तान, उत्तर पूर्व में क्या है? भूटान रहेगा, तथा बांग्लादेश, पूर्व में म्यांमार, ठीक है। पूर्व में क्या रहेगा? म्यांमार रहेगा, यहाँ पे म्यांमार, ठीक है। और उत्तर में चीन रहेगा, मतलब उत्तर में क्या रहेगा? चीन रहेगा। और नेपाल तथा दक्षिण में क्या रहेगा? श्रीलंका। दक्षिण में मतलब नीचे नीचे तमिलनाडु, मतलब यहाँ पे क्या रहेगा? श्रीलंका रहेगा, ठीक है, दक्षिण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश के निर्माण में भारत की क्या भूमिका थी? तो क्या भूमिका थी, यहाँ पे हम क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ पे थोड़ा हाँ शॉर्ट से थोड़ा हमारा क्वेश्चन आ जाता है। यहाँ पे भारत का बंटवारा होने के कारण बंगाल भी दो हिस्सों में बट गया। क्या था? भारत का बंटवारा हो गया था उस टाइम, तो क्या है? बंगाल भी दो हिस्सों में बट गया है। क्या? हिंदू बहुल क्षेत्र भारत के साथ रहा जिसे पश्चिमी बंगाल कहा जाता है, तथा मुस्लिम बहुल क्षेत्र पूर्वी बंगाल पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। ठीक है, पूर्वी बंगाल को पूर्वी पाकिस्तान कहते थे, मतलब पूर्वी बंगाल को क्या कहते थे? पूर्वी पाकिस्तान कहते थे। यहीं से बांग्लादेशी लोगों पर खूनी संग्रह संघर्ष प्रारंभ हो गया। क्या हुआ? यहीं से क्या था? बांग्लादेशी लोगों पे खूनी जो संघर्ष था, जो लड़ाइयाँ थी, वो प्रारंभ हो गई थी। एक लाख से अधिक शरणार्थियों को भारत में शरण लेनी पड़ी। भारत को बांग्लादेश के अनुरोध पर हस्तक्षेप करना पड़ा, जिसके फलस्वरूप भारत पाक युद्ध शुरू हो गया। तो क्या था? भारत पाक युद्ध, जो पाकिस्तान युद्ध था, भारत और जो पाकिस्तान का युद्ध था वो क्या हो गया था? इस जो बांग्लादेश के लोग थे उन पे मतलब हिंदू या मुसलमान, उन पे क्या पाकिस्तानी क्या करने लगे? अत्याचार करने लगे। तो भारत और पाकिस्तान का युद्ध था वो छिड़ गया। तो आता है सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तानी सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया और बांग्लादेश अलग देश बना। क्या था? बांग्लादेश क्या बना है? एक अलग दस, देश बन गया 19 दिसंबर 1971 को, और शेख मुजीबुर रहमान वहाँ के प्रथम राष्ट्रपति बने। क्या था? जो शेख मुजीबुर रहमान थे वहाँ के प्रथम राष्ट्रपति बन गए थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है? गुट निरपेक्ष आंदोलन क्या था? तो यहाँ पे मैं आपको अच्छे से बताता हूँ गुट निरपेक्ष आंदोलन क्या था। गुट निरपेक्ष आंदोलन राष्ट्रों की अंतर्राष्ट्रीय संस्था थी। क्या थी? जो राष्ट्र थे, मतलब इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, मिस्र हो गया, इनकी क्या थी मतलब, या और भी जितनी कंट्री है, मतलब यहाँ पे देखो सदस्य कितनी देर के वन ट्वेंटी, ठीक है, अब ज़्यादा हैं। तो क्या थी मतलब उनकी क्या है, एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था थी। इसकी स्थापना 1961 में हुई थी, ठीक है, कब हुई थी? 1961 में हुई थी। भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल नासिर व युगो क्या ही दे रखा है, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति, क्या थे, युगोस्लाविया के राष्ट्रपति टीटो ने इसकी स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान दिया। क्या था, इसकी स्थापना कब हुई थी, 1961 में हुई थी, ठीक है। और भारत के प्रध-, जो प्रधानमंत्री थे, पीएम थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल नासिर व युगोस्लाविया के राष्ट्रपति टीटो ने इसमें क्या किया था, गुट निरपेक्ष अंतर्राष्ट्रीय जो संस्था थी उसमें इसका स्थापना में इसका महत्वपूर्ण योगदान था और इस इन्होंने ही दिया था। इस आंदोलन का उद्देश्य किसी पावर ब्लॉक के पक्ष या विपक्ष में रहते हुए निष्पक्ष कर रहना था, ठीक है। और 2012 में इसके सदस्यों की संख्या कितनी थी, 120 थी। प्रेजेंट में इनके सदस्यों की संख्या क्या है, ज़्यादा हो गई, ठीक है। नेक्स्ट है हरित क्रांति से क्या अभिप्राय है, तो हरित क्रांति सभी को पता है किससे संबंधित है, कृषि से संबंधित है। ऐसा जो एमसीक्यू क्वेश्चन ये भी है कि हरित क्रांति किससे संबंधित है, तो कृषि उत्पादन से बोल सकते हैं या कृषि से संबंधित है। तो हरित क्रांति से क्या अभिप्राय है, तो हरित उत्पादन में हुई तीव्र वृद्धि, मतलब वृद्धि हो गई कृषि उत्पादन में, तो उसे हरित क्रांति कहा जाता है, ठीक है। इस प्रकार कृषि नीति के माध्यम से किसानों को बिजली, सिंचाई व सस्ते ऋण देने की व्यवस्था की गई, ठीक है। ये थी हरित क्रांति। सस्ते अनाज, उन्नत बीज, खाद व तकनीक का प्रयोग करके 1970 की दशक की शुरुआत तक गेहूं, चावल और मक्का की खेती में ढाई गुना, मतलब ढाई गुना वृद्धि हो गई। मतलब क्या था, यहाँ से फिर से बता देता हूँ, मतलब जो 1970 के दशक में जब शुरुआत हुई गेहूं और चावल और मक्का की, तो उसमें क्या हुई, ढाई गुना तक उसमें वृद्धि हो गई कृषि में। तो हरित क्रांति ने हमारे देश में खाद्यान्न संकट को दूर किया, मतलब हरित क्रांति ने क्या गया हमारे देश में, भारत में क्या किया, जो खाद्यान्न संकट तो दूर किया गया, ठीक है, और कमजोर अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान की। ये था हमारा question number twelve. Next question आता है, भारत में राज्यों का पुनर्गठन कैसे हुआ, मतलब जो पुनर्गठन, मतलब ये क्या है, पुनर्गठन का मतलब कि भाई एक बार राज्य बन गया, मतलब बड़ा राज्य बन गया, स्टेट बन गया, तो उसका उनका टुकड़ा कैसे हुआ, किस आधार पे टुकड़े हुए उनके राज्यों के, तो इस क्वेश्चन को हम अच्छे से देखने वाले हैं। तो स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले भारत का शासन रियासतों से विभाजित था, रियासतें थी जितनी भी उनमें विभाजित था। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात इन सभी रियासतों को भारतीय संघ में सम्मिलित कर लिया गया, लेकिन भाषा व भौगोलिक परिस्थितियों में विविधता के कारण राज्य के गठन का समस्या का सामना करना पड़ रहा था। मतलब क्या था, मतलब जो भी मान लो कोई भी स्टेट है, बड़ा स्टेट लगा लो, उसमें क्या है चार या पाँच के भाषा के लोग रहेंगे तो क्या होंगे, मतलब उसमें जो अड़चने रहेंगी वो उत्पन्न रहेंगी। तो इस कारण क्या था, भारत में जो राज्यों का पुनर्गठन था वो क्या भाषा के आधार पर करने लगे, ठीक है। ऐसे समय में उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में राज्य पुनर्गठन आयोग की नियुक्ति की गई। इस आयोग का कार्य भाषा के आधार पर राज्यों की पुनर्गठन की सिफारिश करना था। मतलब क्या था, भाषा के आधार पर राज्यों की पुनर्गठन की सिफारिश करना था। नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन आयोग अधिनियम पारित किया गया। मतलब ये अधिनियम कब पारित गया किया गया था आपका यहाँ से, ये किया गया था नवंबर 1956 में, जिसके अनुसार 14 राज्य व 6 केंद्र शासित प्रदेश थे। ठीक है, कितने राज्य थे जब 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग स्थापित किया गया, अधिनियम पारित किया गया, उस समय 14 राज्य थे। कितने राज्य थे? 14 राज्य थे। और कितने केंद्र शासित प्रदेश, जो केंद्र शासित प्रदेश थे वो कितने थे? 6 थे। ठीक है, नेक्स्ट क्या आता है यहाँ से, इधर रखा है कि आपका हिंदी भाषा व हिंदी भाषा व देवनागरी लिपि को कार्यालय में प्रयोग की जाने वाली भाषा के रूप में मान्यता मिली। तो क्या थी उस समय? हिंदी भाषा व देवनागरिक लिपि, ठीक है, कार्यालय में प्रयोग की जाने वाली भाषा के रूप में मान्यता दी गई। लेकिन इस मान्यता के बावजूद व्यापक स्तर पर अंग्रेजी भाषा का प्रयोग ही किया जाता है। मतलब क्या गया, जो हिंदी भाषा तो क्या की कार्यालय में लागू तो कर देगी, बट क्या हुआ वहाँ पे अब भी जो हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, कुछ जो डिपार्टमेंट होते हैं उसमें अंग्रेजी भाषा मतलब इंग्लिश लैंग्वेज का यूज सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर 13 का। क्वेश्चन नंबर हम 14 में हैं, 14 क्वेश्चन नंबर हमारा क्या रहेगा, इंदिरा गांधी ने 1975 ईस्वी में आपातकाल क्यों लागू किया? तो यहाँ से अब बात आती है, इंदिरा गांधी ने 1975 में क्या था, आपातकाल लागू कर दिया गया था। तो वो क्यों किया गया था? क्योंकि गरीबी हटाओ का नारा लगाया था। कब? 1971 में। ठीक है, तो 1971 में इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा लगाया, जिसके फलस्वरूप मतलब क्या हुआ, जिसके फल फलस्वरूप जो परिणाम मिला था, इंदिरा गांधी ने देश के प्रधानमंत्री बनी। मतलब क्या हुआ, 1971 में क्या हुआ, इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा लगाया, जिसके परिणाम स्वरूप इंदिरा गांधी को देश की प्रधानमंत्री मतलब बना दिया गया या बन गई। ठीक है, 1971 में भारत पाक युद्ध, मतलब भारत और पाकिस्तान युद्ध हुआ कब, 1971 में। ठीक है, तथा बांग्लादेश की स्थापना के पश्चात बांग्लादेश शरणार्थियों को भारत में आश्रय दिया, मतलब उनको पनाह दी। ठीक है, तो यहाँ से इसके बाद आती है गरीबी, गरीबी, बेरोजगारी, खाद्यान्न समस्या, सूखा, मानसून और समस्या के साथ साथ बांग्लादेशी शरणार्थियों को अधिक संख्या में आने के कारण भारतीय जनता का रोष बढ़ने लगा। क्या हुआ, मतलब गरीबी, क्योंकि उस टाइम क्या था, भारत में भी गरीबी थी, बेरोजगारी थी, तो क्या हुआ था, जो बांग्लादेशी, जो बांग्लादेश के लोग थे, जो शरणार्थी थे, वो भारत में आ रही थी, तो जो जनता का, जो भारतीय जनता का क्या था, रोष बढ़ने लगा। मतलब उसमें क्या हुआ, गुस्सा बढ़ने लगा, जिस कारण हड़ताल व आंदोलन ने कानून व्यवस्था को समाप्त कर दिया। मतलब उस टाइम क्या हड़तालें होने लगी, आंदोलन होने होने लगे, तो उस टाइम जो कानून थे उसको क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। जनता इंदिरा गांधी से नाराज़ हो चुकी थी, मतलब जनता थी जो भारत की जनता थी वो क्या इंदिरा गांधी से नाराज़ हो चुकी थी। 12 जून 1975 को इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने इंदिरा गांधी को चुनाव में अनुचित आचरण का दोषी माना। ठीक है, बाद में क्या आता है यहाँ पे, इस फैसले के आधार पर, इस फैसले के आधार पर अब वे किसी पद पर नहीं रह सकती थी। ठीक है, उन पर त्यागपत्र का दबाव डाला गया। ऐसी राजनीतिक संकट के समय अपने आपको चारों तरफ से सुरक्षित रखने के उद्देश्य से उन्होंने, उन्होंने 25 जून 1975 को आपातकाल की घोषणा कर दी। क्या कर दी? आपातकाल की घोषणा कर दी। कब? 25 जून 1975 को। मतलब राजनीति संकट के समय अपने, मतलब राजनीति संकट मतलब जो राजनीति की जो संकट आए उसके ऊपर उसने क्या किया, अपने आपको चारों तरफ से सुरक्षित रखने के लिए, मतलब अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए क्या किया, आपातकाल की घोषणा कर दी। कब? 25 जून 1975 को। ठीक है, ये था क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 15 आता है आपका यहाँ से, भारत का संयुक्त राष्ट्र संघ में क्या योगदान रहा है? तो क्वेश्चन नंबर 15 क्या रहेगा, जापान के प्रमुख शहरों हिरोशिमा और नागासाकी, ठीक है, पर हुए हमलों से पूरा विश्व आश्चर्यचकित था। मतलब क्या था, जापान पे जो दो प्रमुख शहर थे हिरोशिमा और नागासाकी पर क्या था, जो परमाणु हमला हुआ था उस पर पूरा विश्व क्या था, आश्चर्यचकित था, मतलब बौखला गया था पूरा विश्व। द्वितीय विश्व युद्ध अपनी समाप्ति पर था, मतलब जो दूसरा युद्ध हुआ था, दूसरा युद्ध आपको पता है कब हुआ था, उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में दूसरा युद्ध स्टार्ट था, मतलब उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 ईस्वी तक। ठीक है, ये चला था दूसरा युद्ध 1945 ईस्वी तक। तो उस टाइम क्या हुआ, मतलब जो भी आपका जो जापान के प्रमुख शहर थे, जो प्रमुख बड़ी सिटी थी हिरोशिमा और नागासाकी पे क्या कर दिया, हमला कर दिया गया। तो उसके बाद क्या हुआ, मतलब यहाँ से जो उसकी समाप्ति पर, मतलब द्वितीय युद्ध समाप्ति पर था, ऐसे समय में एक ऐसी संस्था की आवश्यकता अनुभव की गई जो विश्व में शांति स्थापित कर सके। मतलब विश्व में शांति स्थापित करने का मतलब जो विश्व में जैसे युद्ध वगैरह हो रहे हों तो उनको शांति, शांति प्रदान करना, मतलब उसमें झगड़े वगैरह को क्या करना, शांत करना। तो इसी उद्देश्य से, इसी उद्देश्य से क्या, 24 अक्टूबर 1945, मतलब 24 अक्टूबर 1945 को क्या किया गया, 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। ठीक है, यूएनओ की स्थापना की गई। ठीक है, अब भारत संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्यों में से एक था। मतलब क्या था, भारत भी एक संयुक्त राष्ट्र संस्थापक सदस्यों में एक था। भारत की विदेश नीति हमेशा शांति व अहिंसा के विचारों से प्रभावित रही। मतलब भारत की जो विदेश नीति हमेशा क्या थी, शांति अहिंसा के विचार से प्रभावित रही। भारत ने सदैव संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा संचालित शांति सेनाओं में अपने सैनिक भेजकर अपना सक्रिय योगदान दिया। मतलब भारत ने क्या किया, सदैव हमेशा के लिए जो हमेशा ही संयुक्त राष्ट्र संघ था, जो यूएनओ था, जो उसमें क्या किया, जो अपनी सेना थी वो हमेशा वो भेजता रहेगा और अपना सक्रिय योगदान दिया, मतलब अच्छा योगदान दिया। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में भारत की श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की पह, पहली महिला अध्यक्ष बनी। तो भारत की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? संयुक्त राष्ट्र संघ की विजयलक्ष्मी पंडित, श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित। ठीक है, भारत ने सदैव प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष, भारत ने सदैव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संयुक्त राष्ट्र संघ में अपनी भूमिका का सुंदर रूप से निर्वहन किया। मतलब क्या किया, भारत ने हमेशा हमेशा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से क्या किया, संयुक्त राष्ट्र संघ में अपनी भूमिका निभाई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे सिक्सटीन का, शाहबानो केस क्या था। देखो यहाँ पे शाहबानो केस क्या था, मैं आपको पूरी डिटेल से बताता हूँ। ये हमारे दो ही क्वेश्चन रहते हैं, तो हमारे इस जो पार्ट है हमारा नौ का स्वतंत्रता भारत के 50 वर्ष, तो इसमें हमारा question number sixteen, question number sixteen आ जाता है हमारा शाहबानो केस क्या था। तो मैं पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको कराने वाला हूँ शाहबानो केस की। तो क्या था, शाहबानो नामक मुस्लिम महिला, क्या थी, शाहबानो नामक क्या थी, एक वो मुस्लिम महिला थी जिसकी आयु बासठ वर्ष थी। क्या थी, शाहबानो केस क्या था, मतलब शाहबानो नामक मुस्लिम महिला जिसकी आयु बासठ वर्ष थी तथा पांच बच्चों की मां थी। मतलब क्या थी, शाहबानो नाम एक मुस्लिम महिला थी, उसके पांच बच्चे थे और उसकी जो एज थी, आयु थी, वो कितनी थी, बासठ वर्ष की। उसके पति ने उसे तीन तलाक दे दिया। क्या किया, उसने तीन तलाक दे दिया। पति ने गुजारा भत्ता देने से इनकार कर दिया। मतलब क्या किया, उसने तीन तलाक दे दिए और पति ने क्या किया भाई, आ, मैं उसको क्या नहीं गुजारा, मतलब उसका आ, गुजारा चलाने के लिए वो भत्ता देना क्या कर दिया, मना कर दिया कि मैं इनको नहीं दूंगा, इनकार कर दिया, जिस कारण उच्च न्यायालय की शरण लेनी पड़ी। क्या किया फिर साब शाहबानो ने क्या किया, उच्च न्यायालय की शरण लेनी पड़ी। उच्च न्यायालय ने गुजारा भत्ता बढ़ाने का आदेश दिया। उसके पति ने सर्वोच्च न्यायालय में अपील की। मतलब क्या किया, जो शाहबानो थी उसने उच्च न्यायालय में शरण ली, मतलब अपील की, और उसके पति ने क्या किया, सर्वोच्च न्यायालय में उसको मतलब अपनी अपील डाल दी। और उन्नीस सौ पचासी में उच्चतम न्यायालय ने मध्य प्रदेश क्या किया, उन्नीस सौ पचासी में उच्चतम न्यायालय ने मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के आदेश को सही बताते हुए शाहबानो के पक्ष में निर्णय लिया। क्या किया बाद में उन्नीस सौ पचासी में जो मध्य प्रदेश का एमपी का उच्च न्यायालय था, उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या किया कि भाई न्यायालय के सही आदेश मानते हुए शाहबानो के पक्ष में निर्णय लिया। मतलब शाहबानो, मतलब शाहबानो जो मुस्लिम महिला थी उसके पक्ष में क्या कर लिया गया, जो निर्णय था वो ले लिया। लेकिन पुरातन पंथी मुस्लिमों, मुस्लिम नेताओं व संगठनों ने सरकार पर दबाव डाल बनाकर उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में संसद में कानून बनाकर सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को पलट दिया। मतलब क्या किया, जो वहाँ के मुस्लिम नेता थे या संगठन थे, उन्होंने क्या सरकार पे क्या कर लिया, दबाव डाल दिया, मतलब प्रेशर डाल दिया कि भाई तुम इस कानून कानून को बदलो। तो उन्नीस सौ छियासी में क्या किया, संसद पे कानून बनाकर सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को क्या कर दिया, पलट दिया, मतलब बदल दिया। ठीक है, इस प्रकार सरकार के दखल से शाहबानो जीत कर भी हार गई। मतलब क्या है, जो शाहबानो जीत तो गई थी, बाद में क्या हुआ, जो मुस्लिम नेता थे या उसके संगठन थे उनके मुस्लिमों के, तो उन्होंने क्या किया गया, मतलब 1986 में संसद में कानून बनाकर, मतलब संसद में ऐसा कानून बनाया कि भाई ऐसा नहीं हो सकता। तो क्या किया सर्वोच्च न्यायालय ने, जो सर्वोच्च न्यायालय का जो फैसला दिया था शाहबानो ने, शाहबानो के रूप में कि भाई ये सही है, ठीक है। तो क्या किया, उसके जो मुस्लिम थे, मुस्लिम नेता थे और उनका संगठन था, उन्होंने क्या किया, सर्वोच्च न्यायालय को भी फैसले को पलटवा दिया और इस प्रकार इस प्रकार सरकार के दखल से शाहबानो जीत कर भी हार गई, ठीक है। ये क्वेश्चन था आपका। क्वेश्चन नंबर क्या आता है, 17, लास्ट क्वेश्चन आता है आपका स्वतंत्रता भारत के 50 वर्ष के। तो लास्ट क्वेश्चन क्या है, भारत के आर्थिक नियोजन पर प्रकाश डालिए। मतलब आर्थिक नियोजन, तो आर्थिक नियोजन किस प्रकार से हुआ था, मैं इस तो आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ, तो आपका ये 5 नंबर में भी आ सकता है। तो क्या क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन से अभिप्राय ऐसी प्रक्रिया से है, मतलब क्या है, आर्थिक नियोजन से अभिप्राय ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें निर्धारित लक्ष्यों को एक निश्चित निश्चित समय सीमा में पूरा करने हेतु उपलब्ध संसाधनों का बेहतर उपयोग किया गया। मतलब निश्चित समय, मतलब निश्चित समय सीमा क्या होती है, मतलब एक लिमिट होती है, जैसे 5 दिन, तो 5 दिन में जो काम करना होता है उसको 5 दिन में जो पूरा काम करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आर्थिक नियोजन जो अभिप्राय होता है कि हमें क्या करना होता है 10 दिन में या हमें एक महीने में करना होता है। तो ये इसकी एक छोटी-छोटी जो पॉइंट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। उपलब्ध संसाधनों का बेहतर उपयोग किया जाता है। आज़ादी मिलने के बाद भारत सरकार द्वारा बड़े-बड़े, क्या है, आज़ादी मिलने के बाद भारत सरकार द्वारा बड़े-बड़े सरकारी संस्थानों की स्थापना पर बल दिया गया। मतलब क्या गया, जब भारत आज़ाद हुआ उस टाइम के बाद क्या है, सरकारी संस्थान, मतलब भारत ने क्या किया, बड़े-बड़े जो सरकारी संस्थान थे, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट थे, उस की स्थापना पर क्या करें, बल दिया गया। अर्थव्यवस्था को पुनः मजबूत करने के उद्देश्य से पंडित नेहरू, मतलब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, पंडित नेहरू द्वारा 15 मार्च 1950 को एक सलाहकारी संस्था जिसका नाम योजना आयोग की स्थापना की। मतलब यहाँ पे ये भी आ सकता है योजना आयोग की स्थापना कब की गई, 15 मार्च 1950। यहाँ पे ये भी आ सकता है नीति आयोग की स्थापना कब की गई, 2015 में की गई, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ से क्या आता है, इसके बाद उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की गई। तो राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में की गई थी। किसकी, राष्ट्रीय विकास परिषद की, ठीक है। सोवियत संघ का पंचवर्षीय योजना से प्रभावित होकर पंचवर्षीय योजनाओं को लागू किया गया, मतलब सोवियत संघ से, ठीक है, किससे, सोवियत संघ मतलब रूस से क्या गया, पंचवर्षीय योजना से प्रभावित होकर, मतलब उनकी जो पंचवर्षीय योजना थी, 5 साल की जो स्कीमें थी उनकी, उनसे प्रभावित होकर पंचवर्षीय योजना को लागू किया गया। 1980 ईस्वी के दशक में विभिन्न सरकारों की आर्थिक नीतियों के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था कमजोर हो गई, ठीक है, और विदेशी ऋणों के भुगतान के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को 47 टन सोना गिरवी रखना पड़ा। मतलब भारत को कितना सोना गिरवी रखना पड़ा, 47 टन सोना गिरवी रखना पड़ा। भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की शर्तों को मानते हुए आर्थिक सुधार करते हुए विकास पथ पर अग्रसर है। मतलब इस कारण क्या हुआ, मतलब भारत भी अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक, विश्व बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, मनीला में है, ठीक है, याद रखना आपको कहाँ पे है, मनीला में है, ठीक है। शर्तों को मानते हुए आर्थिक सुधार करते हुए विकास के पथ पर अग्रसर है। तो ये थे आपके अभ्यास के क्वेश्चन, आपके क्वेश्चन जो आपका लेसन नंबर 9 है, पार्ट नंबर 9 है, स्वतंत्र, स्वतंत्र भारत के 50 वर्ष, उसके जो अभ्यास के जितने भी क्वेश्चन हैं आपके, मैंने इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो पसंद आए तो डियर स्टूडेंट वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करिए। तो थैंक यू डियर स्टूडेंट्स.